हेलो दोस्तों, आज की वीडियो में जानकारी देने वाला हूं हिमाचल प्रदेश के कैंडिडेट के लिए एक नए जॉब अपडेट की। Himachal Pradesh public service commission की ओर से विभिन्न पोस्टों को भरने के लिए एक नई नोटिफिकेशन निकाली गई है। इस वीडियो में आपको इस नोटिफिकेशन के बारे में पूरी जानकारी देने वाला हूं। Himachal Pradesh public service commission की ओर से सब ऑर्डिनेट एलाइड सर्विस के तहत विभिन्न पोस्टें भरी जाएंगी। देखिए, इन पोस्टों पर अप्लाई करने की लास्ट डेट है 22 July 2019। यदि हम टोटल नंबर ऑफ vacancy की बात करें तो इसमें टोटल 54 पोस्टें भरी जाएंगी। देखिए, इसमें कॉपरेशन डिपार्टमेंट में INSPECTOR की 43 vacancy भरी जाएंगी। इसमें अनरिजर्व्ड कैटेगरी की 6 vacancy, अनरिजर्व्ड बीपीएल की 7 vacancy, अनरिजर्व्ड डब्ल्यूएफएफ की 1 vacancy, एससी की 13 vacancy, एससी बीपीएल की 1 vacancy, एसटी की 1 vacancy, एसटी बीपीएल की 1 vacancy, ओबीसी की 10 vacancy और ओबीसी बीपीएल की 3 vacancy है। तो देखिए, इसके अलावा ELECTION KANGOO की 7 पोस्टें भरी जाएंगी। इसमें अनरिजर्व्ड कैटेगरी के लिए 2, अनरिजर्व्ड बीपीएल के लिए 2, एससी के लिए 2 और ओबीसी के लिए 1 Post भरी जाएंगी। EXTENSION OFFICER, तो देखिए इसकी टोटल vacancy है 4। इसमें अनरिजर्व्ड बीपीएल के लिए 1 और एससी के लिए 3 vacancy भरी जाएंगी। तो देखिए, यदि हम इन पोस्टों पर अप्लाई करने के लिए Education Qualification की बात करें तो जिन कैंडिडेट ने ग्रेजुएशन की है वे सभी कैंडिडेट इन पोस्टों पर अप्लाई कर सकते हैं। एज लिमिट, तो देखिए इन पोस्टों पर अप्लाई करने के लिए कैंडिडेट की आयु 18 से 45 वर्ष के बीच होनी चाहिए। एप्लीकेशन फ़ी, तो देखिए इन पोस्टों पर अप्लाई करने के लिए जनरल कैटेगरी के लिए एप्लीकेशन फ़ी है 400 रुपये, एससी एसटी के लिए है 100 रुपये और एक्स सर्विसमैन के लिए कोई भी एप्लीकेशन फ़ी नहीं रखी गई है। अब हम बात करते हैं Selection Procedure की। तो देखिए, इसमें सबसे पहले प्रीलिमिनरी एग्जामिनेशन कंडक्ट कराया जाएगा, उसके बाद मेन एग्जामिनेशन और पर्सनल इंटरव्यू कंडक्ट कराया जाएगा। देखिए, प्रीलिमिनरी एग्जामिनेशन की ड्यूरेशन रहेगी 3 घंटे और इसमें 200 क्वेश्चन रहेंगे एक एक मार्क्स के और इसमें टोटल मार्क्स रहेंगे 200 और इसमें नेगेटिव मार्किंग भी रहेगी। तो देखिए, प्री एग्जामिनेशन से 20 times total number of post candidate main examination के लिए सिलेक्ट किए जाएंगे। यदि हम प्री एग्जामिनेशन की सिलेबस की बात करें तो इसमें HP जीके से 60 मार्क्स के क्वेश्चन बनेंगे और करंट अफेयर से 60 मार्क्स के। इसके अलावा modern history of India, Indian culture, Indian polity, Indian economy, geography of India, disaster management, environment and gender issue and teaching of Mahatma Gandhi topic से 80 नंबर के क्वेश्चन बनेंगे। तो देखिए, प्री एग्जामिनेशन के बाद मेन एग्जामिनेशन कंडक्ट कराया जाएगा। इसमें तीन पेपर रहेंगे, इंग्लिश, हिंदी और जनरल नॉलेज। तो देखिए, इसमें सभी पेपर थियोरेटिकल रहेंगे और इंग्लिश पेपर की ड्यूरेशन रहेगी तीन घंटे और इसमें टोटल मार्क्स रहेंगे 150। हिंदी पेपर की ड्यूरेशन रहेगी तीन घंटे और इसमें टोटल मार्क्स रहेंगे 150। इसके अलावा जनरल नॉलेज के पेपर की ड्यूरेशन रहेगी तीन घंटे और टोटल मार्क्स रहेंगे 200। तो देखिए, सिलेबस की डिटेल्ड जानकारी के लिए आप HPPSC की ऑफिशियल वेबसाइट से ऑफिशियल नोटिफिकेशन डाउनलोड कर सकते हो। मेन एग्जामिनेशन के बाद 15 मार्क्स का पर्सनल इंटरव्यू कंडक्ट कराया जाएगा। अब हम जान लेते हैं कि पर्सनल इंटरव्यू में कैंडिडेट को किस आधार पर मार्क्स दिए जाएंगे। 2.5 मार्क्स कैंडिडेट को उनकी ग्रेजुएशन में ली गई परसेंटेज के आधार पर दिए जाएंगे। सिंपली आप अपनी ग्रेजुएशन में ली गई टोटल परसेंटेज को 0.25 से मल्टीप्लाई करके कैलकुलेट कर सकते हो कि आपके 2.5 में से कितने मार्क्स बन रहे हैं। तो देखिए, जो कैंडिडेट बैकग्राउंड एरिया से बिलोंग करते हैं उन्हें एक मार्क्स दिया जाएगा। लैंडलेस फैमिली या फिर जिन कैंडिडेट के परिवार के पास एक हेक्टेयर से कम भूमि है उन्हें भी एक मार्क्स दिया जाएगा। जिन कैंडिडेट के फैमिली मेंबर गवर्नमेंट या फिर सेमी गवर्नमेंट में अपनी सर्विस नहीं दे रहे हैं उन्हें भी एक मार्क्स दिया जाएगा। Person with more than 40% disability, तो देखिए इस प्रकार के कैंडिडेट को भी एक मार्क्स दिया जाएगा। जिन कैंडिडेट के पास एनएसएस या फिर एनसीसी का सर्टिफिकेट है उन्हें भी एक मार्क्स दिया जाएगा। तो देखिए, जो कैंडिडेट बीपीएल परिवार से बिलोंग करते हैं और उनकी एनुअल इनकम चालीस हजार से कम है उन्हें दो मार्क्स दिए जाएंगे। विडो और सिंगल वोमेन को एक मार्क्स दिया जाएगा। सिंगल डॉटर कैंडिडेट को भी एक मार्क्स दिया जाएगा। तो देखिए, इसके अलावा जिन कैंडिडेट ने इन पोस्ट से रिलेटेड कम से कम छः महीने की ट्रेनिंग की है उन्हें एक मार्क्स दिया जाएगा। इसके अलावा जिन कैंडिडेट के पास इन पोस्ट से रिलेटेड अधिक से अधिक पाँच वर्ष का एक्सपीरियंस है उन्हें 2.5 मार्क्स दिए जाएंगे। तो देखिए, ये थी पूरी जानकारी हिमाचल प्रदेश के कैंडिडेट के लिए नए जॉब अपडेट की। आज के वीडियो में बस इतना ही। Thanks for watching.